नमस्कार दोस्तों, E-Skills Education Center में आपका स्वागत है मैं नीरत शुकला आपके लिए 1 मार्च से लेकर 31 मार्च 2018 की करेंड अफेस का दूसरा वीडियो लेकर आया हूँ पहला वीडियो यदि आपने मिस्स कर दिया हो तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं हम टोटल चार वीडियो बनाएंगे जो कि मार्च के पूरे महीने के करेंड अफेस के कोश्चन को कवर करेगा यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृप्या इस वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंट के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सकाइब करें तो आई ये दोस्तों शुरुआत करते हैं कोशन नमबर वन किस राजिक की सरकार ने हाल में ही विधूर पेंशन लागू करने की घोशना की है तो इसका अंसर हरियाना आप्शन भी सही है कोशन नमबर टू, हाल में ही कौन मेगाले के मुख्मंतरी की रूप में नुक्ट हुए कोशन नमबर फोर, किस देश ने हाल में ही दुनिया की पहली कानूनी मानता प्राप क्रिप्टो करेंसी लांच की है तो इसका अंसर है Marshall Island Option B सही है Question 5 Hal में ही जारी Global Firepower Ranking 2017 में 32 सेना को कौन सा इस्थान मिला है तो 32 सेना को 14 स्थान मिला है Option B सही है Question 6 किस देश ने Hal में ही पहली बार महिला मेराथन पर जोगिता का आयोजन किया गया है तो इसका अंसर है सावदी अरब Option A सही है Question 7 किस देश में हाल में ही दस दिनों के लिए आपात का लागू किया गया है तो यह स्रिलंका में किया गया है option B question number 8 हाल में ही किस सहर में भारत की पता महली कॉप्टर टेक्सी सर्विस शुरूप की गई तो इसका अंसर है बैंगलूरू option C सही है question number 9 हाल में ही नवेवे आसकर पुरसकारों की गोशना की गई इसमें किसे सर्वसेश सेक्टर का पुरसकार मिला तो सर्वसेश सेक्टर का पुरसकार Gary Oldman को मिला है option B सही है question number 10 हाल में ही कौन पाकिस्तान की पहली महिला दलिथ हिंदू सीनेटर बनी तो ये कृष्णा कुमारी बनी है option D सही है question number 11 किस भारती अविनेता को हाल में ही कला और राजनीती में योगदान हे तु लाइफ टाइम एजीबमेंड अवार्ड मिला है तो ये सत्वगन सिना को मिला है option B सही है question number 12 किस भारती की लाड़ी ने हाल में ही Asian Wrestling Championship में गोल्ड मडल जीता है तो ये नवजोत कौर ने जीता है option C सही है question number 13 राश्टी विज्ञान दिवस National Science Day हरवस मना जाता है तो ये ठेस फरवरी को मना जाता है option A सही है question number 14 हाल में ही कौन भारती मेला क्रिकेटर पंजाब पुलिस में DSP बनी है तो ये हर्मन प्रीत कौर बनी है option B सही है question number 15 हाल में ही कौन क्रिकेट इत्याज में सबसे विवा कप्तान बने तो ये राशित खान बने है अफगानिस्पान से ये option D सही है question number 16 किस क्रिकेट टीम ने हाल में ही विजय हजारी ट्रॉफी 2018 का खिताब जीता है तो ये करनाटक ने जीता है option C सही है question number 17 UIDAI ने हाल में ही कितने साल से कम उम्र के बच्चों के लिए बाल आधार जारी किया है तो इसका अंसर है पांस साल से कम उम्र के बच्चों के लिए option A सही है कोशन नम्बर 18, किस देश ने हाल में ही मैलाओं को सेना में भलती होने की अन्मती दी है तो यह साउधी अरब ने दी है, option A सही है कोशन नम्बर 19, हाल में ही किस शेहर में यही गवर्नेंस पर 21 राष्टी समयलन आरम हुआ तो यह हदराबाद में हुआ है, option B सही है कुशन नमर 20 हाल में ही आई एक रिपोर्ट के मताबिक किस भारती शहर में विदेशियों की सेलरी सबसे अधिक बताई गई है तो यह मुंबई की है तो option A सही है कुशन नमर 21 हाल में ही मौधनी मौलकल ने अंतर अश्टिक केट से सन्याज का एलान कर दिया वा किस देश से संबनित है तो वे धक्षण अफ्रीका की खिलाणी है option A सही है कुशन नमर 22 भारत ने हाल में ही 25 फरवरी को 2018 को कि स्वदेश निर्मित ड्रोन का सफल पर इक्षण किया तो इसका अंसर है सुलुस्तम 2 option B सही है कुशन नमर 23 कौन देश हाल में ही वित्ती कारवाई कारवल FATF का उपाद्यक्ष बन गया तो इसका अंसर है चीन option B सही है कुशन नमर 24 हाल में ही कौन किसी विदेशी दोरे पर सबसे यारन बनाने वाले कप्तान बन गया तो यह है विराट कोली भारत के हैं यह कुशन नमर 25 हाल में ही प्रसिद्व व्यक्ति तो स्री देवी का निधन हो गया वह थी वहाव नित्री थी option A सही है कुशन नमर 26 भारत ने हाल में ही किस देश के साथ सहरी विकास को बढ़ावा देने है तू समझोता किया है तो यह option B सही है जर्मनी कुशन नमर 27 हाल में ही कौन जिमनेस्टिक्स विश्यकप में पदग जीतने वाली भारती बनी तो यह रोणा रेदी बनी है option C सही है कुशन नमर 28 भारत ने हाल में ही 23 परवरी 2018 को किस परमाणु शमता से लैस मिसाइल का सपल पर इच्छड किया है तो यह धनुष नाम की मिसाइल है option A सही है कुशन नमर 29 हाल में ही हुई गोशना के अनुसार कौन सा देशी 11 मार 2018 को अंतर राश्टी सौर गडबंदर सिखा सम्मेरन की मेजवानी किया तो यह भारत ने की है option B सही है कौशन नमर 30 कौन सा रेलवे स्टेशन हाल में ही भारत का पहला लेडी स्पेशल रेलवे स्टेशन बन गया तो यह गांधी नगा रेलवे स्टेशन जैपूर है option B सही है कौशन नमर 31 हाल में ही कौन सीथ काली ले उलम्पिक में सबसे अरब पदक जीतने वाली खिलाडी बनी तो इसका अंसर है merit बोयर गेन option C सही है कौशन नमर 32 हाल में ही कौन अकेले लडाकों भी मानूराने वाली भारत की पहली महिला बनी तो इसका अंसर है अवनी चतुरवेदी option C सही है कौशन नमर 33 हाल में ही आई रिपोर्ट के मुताबिक वैश्विक वेस्टाचार धारणा सुचकांक में भारत का कौन सा इस्थान मिला है तो भारत को इक्यासिवा इस्थान मिला है option A सही है कौशन नमर 34 कौन सा देश हाल में ही बिटकॉइन को सरकारी मानता देने वाला पहला देश बन गया तो ये बेंजुलियो बना है तो answer C सही है कौशन नमर 35 भारत ने हाल में ही 20 फरवरी 2018 को कौन सी बेलेस्टिक मिसाईल का सफल पर इछन किया तो ये अगनी 2 है तो option B सही है कौशन नमर 36 हाल में ही आई रिपोर्ट के मुताबिक कौन सा देश नौजाज सिश्यों के लिए सबसे सुरक्षिक देश बन गया तो इसका answer है जापान option D सही है कौशन नमर 37 केंद सरकार ने हाल में ही किस देश के साथ railway छेतर में सही होगे तो सम्झोते को मंजूरी दिये तो इसका answer है मुरक को option B सही है कौशन नमर 38 किस राज की सरकार ने हाल में ही स्कूलों में गैतरी मंत्र अनिवार करने का अंदर्देश जारी किया है तो इसका answer है याणा option D सही है कौशन नमर 39 हाल में ही हुई घोष्टना के अनुसार कौन सा देश वर्ष 2018 के विश्व पर्यावाण दिवर्ष की मेजवानी करेगा तो इसका answer है भारत option B सही है कौशन नमर 40 हाल में ही कौन T20 क्रिकेट में सबसे हावा कैच 134 कैच लपकने वाले विकेट की पर बन गया है तो इसका answer है महें सिंग दोनी option D सही है कौशन नमर 41 हाल में ही जारी एक रिपोर्ट के मुताविक किस राज्य में लिंगा अनुपास सबसे बत्तर बताया गया तो इसका answer है गुजरात option B सही है कौशन नमर 42 किस राज्य की सरकार ने हाल में ही हाईपर लूप अरियोजना हेतु वर्जिन गुरूप के साथ समझाता किया है तो इसका answer है महराष्ट option A सही है कौशन नमर 43 हाल में ही किस स्थान पर अंतर राश्टी सतत विकार सम्मेलन 2018 संपन हुआ तो इसका answer है दिली option B सही है कौशन नमर 44 कौन वेक की हाल में ही नेपाल के 41 में प्रधान मंतरी के रूप में न्यूट किये गए तो इसका answer है केपी शर्मा ओली option B सही है कौशन नमर 45 हाल में ही जैकप जुमा ने राश्टपती से स्थिपा दे दिया वाकिस देश सम्मनित है तो वे दक्षन अफरीका के राश्टपती है option A सही है कौशन नमर 46 किस राजी की सरकार ने हाल में ही दिमागी वुखा को लेकर दस तक अभियान शुरू किया तो यह अभियान उत्तर पदेश में शुरू किया गया है तो option B सही है कौशन नमर 47 हाल में ही आई एक रुपोर्ट के अनुसार कौन भारक के सबसे अमीर मुख्यमंत्री बने है तो यह है चंदरबाबु नाइडू option C सही है कौशन नमर 48 किस भालती है ने हाल में ही महराश्ट्रियन साड़ी में स्काइडाइविंग कर विश्व रिकार्ड बनाया तो इसका अंसर है सीतल राणे option C सही है कौशन नमर 49 हाल में ही आई एक रिपोर्ट के मताविक वन छेतर के मामले में दुनिया भर में भारत के कौन सा इस्थान मिला है तो यह आठवा में इस्थान मिला है भारत को option 20 सही है कौशन नमर 50 हाल में ही साहित एकडमी के ने 23 भारती भासाओं के लेकों को समानित किया जिसमें से संस्कित का पुरसकार मिला है निरंजन मिश्रा को मिला आए यह option 20 सही है धन्यवाद दोस्तों